तो आप देख रहे हैं भरतपुर से चुनावी चाय, या फिर चाय पर चर्चा इसलिए जरूरी है क्योंकि चाय पीते पीते उन गर्मा गर्म मुद्दों का जिक्र इस वक्त हो रहा है। भरतपुर, राजस्थान के भरतपुर में हम राजस्थान के रण में बहुत सारे मुद्दे हैं, लेकिन भरतपुर में जो सबसे बड़ा मुद्दा है यहाँ पर करप्शन और लॉ एंड ऑर्डर। करप्शन में काम तो हुआ है, लेकिन हर काम में करप्शन और काम ऐसा है कि दिखता नहीं है। पांच पांच मंत्री हैं, चार चार कैबिनेट मंत्री हैं, फिर भी अगर ये स्थिति है भरतपुर में, वो भी भरतपुर जहां पर राजे रजवाड़ों का वर्चस्व है और सियासी पैठ है, फिर भी ये स्थिति है। तो हम आ, हमारे साथ जो भी लोग हैं सबके जुबान पर एक ही मुद्दे हैं। बीजेपी से एक उम्मीदवार के तौर पर दावेदारी इनकी है, गिरधारी लाल जी हैं, ये भी कह रहे हैं कि कांग्रेस में करप्शन हुआ है, लेकिन जनता कह रही है कि साहब बीजेपी आ गई तो गारंटी क्या है? गारंटी मांग रहे हैं क्या बीजेपी से? बीजेपी पर भरोसा है?
भरोसा तो है लेकिन गारंटी नहीं है कोई।
बीजेपी पर
लेकिन मैं कह रहा हूँ युवाओं का भविष्य बहुत उज्जवल हो, इसके लिए हर परिवार कोशिश करता है।
चलिए युवा से ही बात कर लेते हैं भाई।
देखिए, राजस्थान की अगर बात करी जाए तो राजस्थान में जो कांग्रेस की सरकार है, राजस्थान को इस कांग्रेस की सरकार ने एक जंगलराज बना दिया है। अगर हम महिलाओं की बात करें तो महिलाओं में राजस्थान का जो प्रदेश है नंबर वन पर है। किसानों की अगर हम बात करें तो किसानों के लिए इन्होंने राजस्थान के अंदर, भरतपुर की अगर बात करी जाए तो छात्र इस कांग्रेस सरकार से इतना नाराज़ हैं क्योंकि इन्होंने एक भी पेपर ऐसा नहीं छोड़ा जो इन्होंने आउट नहीं किया, बेचा नहीं है।
भरतपुर, भरतपुर का बताइए।
बीस बीस लाख रुपए में इन्होंने युवाओं का भविष्य भविष्य तय किया है कि उनको क्या करना है। भरतपुर की बात की जाए तो ये हर कॉलेज से, हर विश्वविद्यालय से इन्होंने अपने दलाल बिठा रखे हैं। अभी एमएसजी महाविद्यालय की अगर मैं बात करूं तो अभी तीन दिन पहले की खबर है, एक ही मंत्री के द्वारा, माननीय सुभाष गर्ग जी जी के द्वारा एक ही आ, उसको प्रिंसिपल के नाम पर दो दो डिजायर उन्होंने आ, भेजी गई हैं कि बारह घंटे किसी और को प्रिंसिपल, फिर बाद बारह घंटे बाद में किसी और को प्रिंसिपल।
संगठित माफिया यहाँ पर पेपर लीक का काम कर रहे हैं, संगठित माफिया कुछ और लोग हैं।
हाँ जी,
Corruption, कर, paper leak, law and order, ये सब सारे मुद्दे हैं।
राजस्थान के अंदर
मुझे एक बात बताइए, बीजेपी से गारंटी मांगी जा रही है, चलिए कांग्रेस नहीं तो बीजेपी, ऑप्शन तो भी जनता के पास दो ही है और राजस्थान में यही रहा है, पहले कांग्रेस फिर बीजेपी। तो जनता को या तो एक बार कांग्रेस को देखकर पछताती है, फिर बीजेपी को देखकर पछताती है। बीजेपी को देखकर खुश हो जाती है क्या है, पछताती है?
मेरे हिसाब से आपके बीजेपी आएगी तो मौका देना चाहिए, बीजेपी आनी चाहिए और कुछ ना कुछ बहुत बदलाव करेगी बीजेपी। इसमें कोई ना कोई अच्छा
इससे पहले जब थी तो बदलाव करती थी राजस्थान में,
बदलाव करती थी, अब चीज़ें और चीज़ चेंज हो गई हैं जी। मोदी जी आए हैं, कुछ ना कुछ सीएम चेंज हुआ है तो आगे जाके कुछ ना
तो मोदी जी का चेहरा यहाँ पर लोग देख रहे हैं।
पिछले पंद्रह साल से यहाँ एमएलए विधायक विजय बंसल रहे थे, पंद्रह साल लगातार, कोई भी एक भी आरोप भ्रष्टाचार का नहीं था उन पर।
और अब उनकी फिर डिमांड बहुत है।
लेकिन कांग्रेस का पूरे भरतपुर में देखें तो कांग्रेस का वर्चस्व रहा है।
कांग्रेस का वर्चस्व रहा है, लेकिन बीजेपी का भी कम नहीं है।
ऐसा क्यों है कि अचानक अचा, अचानक कांग्रेस वालों ने करप्शन शुरू कर दिया, इससे पहले नहीं करते थे,
बीजेपी का वर्चस्व और ज्यादा है, लेकिन भ्रष्टाचार कांग्रेस में ज्यादा होता है। बीजेपी
तो फिर कांग्रेस क्यों जीतती रही है?
ये पांच पांच साल रिपीट चल रहा है, इस बार बीजेपी आएगी चेंज।
भरतपुर, भरतपुर की बात कर रहा हूँ।
तीन बार लगातार एमएलए थे वो, कुछ मुद्दे ऐसे रहे, इन्होंने झूठे वादे किए किसानों, हाँ इन्होंने झूठे वादे किए थे।
नहीं नहीं, भर, मैं भरतपुर की बात कर रहा हूँ। भरतपुर में
उन्होंने कहा था कि जितनी भी हाई टेंशन लाइनें कॉलोनी के ऊपर से जा रही हैं सबको हटवा दूंगा, सबके लिए नौकरी की व्यवस्था कर दूंगा, सिमको को खुलवा दूंगा, लेकिन एक भी वादा पूरा ही नहीं कर पाए वो। उन्होंने झूठ बोल के सत्ता हासिल की है, ये पूरी जनता समझ चुकी है। फिर लगातार बीजेपी के बहुत ईमानदार एमएलए थे, तीन बार पंद्रह वर्ष लगातार रहे, कभी भी चौबीसों घंटे सब जनता के लिए उपलब्ध रहते थे, कभी एक रुपए का दाग नहीं लगा उनके ऊपर, पूरे भरतपुर में कहीं भी जांच कर लो। इसलिए गारंटी तो स्वयं बीजेपी के प्रत्याशी होते हैं, बीजेपी की विचारधारा गारंटी
मोदी जी, मोदी जी बोल,
दाग नहीं लगा। ये सत्य है कि पूर्व विधायक जो तीन बार विजय रहे उन पर कभी दाग नहीं लगा
पर हम
तो फिर हारे क्यों?
है। अब ये जनता है, जनता का मूड है, ये तो बदल
जनता है, जनता है।
तो नहीं, तो जनता, जनता बहकावे में आ गई थी क्या?
नहीं, बहकाने में तो नहीं आई।
हाँ हाँ, कुछ होता है, कुछ होता है गड़बड़, चेंज चाहती है पब्लिक, अच्छा होने के बाद भी चाहती है।
देखिए, ऑप्शन बीजे पब्लिक के पास है नहीं, इसलिए कांग्रेस बीजेपी सिर्फ कर रही है। ऑप्शन कुछ अच्छा मिलेगा तो इन दोनों को छोड़कर जाएंगे।
देखो जैसे अभी कांग्रेस सरकार में काफ़ी अच्छे काम हुए हैं, पर मुझे लगता है कि इस बार भी एमएलए चेंज होगा, होगा, हंड्रेड परसेंट होगा, चाहे उन्होंने पूरी छाती ला दी। ये
भरतपुर में पिछले एमएलए के मुकाबले ये एमएलए जीते हैं, इनने काम बहुत कराया है। अपने बजट का हॉस्पिटल हो, रोडों का हो, मतलब ऐसा एमएलए मिलेगा नहीं अब का।
अभी जो एमएलए सुभाष गर्ग, सुभाष गर्ग जी तो अभी यहाँ पर तो कुछ और आरोप लग रहे हैं।
अब अब जो एमएलए है, अब वो हर एक के अलग अलग विचार हैं, अलग अलग विचार हैं।
भाई बताइए,
भरतपुर में विकास हुआ है।
और सबसे बड़ा मुद्दा बताऊं, सबसे बड़ा।
आप कह रहे हैं भरतपुर के जो कांग्रेस विधायक हैं सुभाष गर्ग जी, उन्होंने विकास किया है।
हाँ हाँ, विकास कराया।
कौन इनसे? हाँ,
विकास कार्य के मैंने भी कही आपको, बजट को ठिकाने लगाने के लिए विकास तो करना पड़ता है, उसी में तो गड़बड़ी और घोटाले किए जाने लगते हैं।
विकास कार्य के नाम पर करप्शन हुआ है।
हाँ, करप्शन तो ये अपने निगम के मेयर बैठे हुए हैं, विकास कार्य हुए हैं कि भाई वहाँ पैसा पूरा दे रहे हैं, वो सौ में अस्सी रुपए खर्च कर रहे हैं।
करप्शन तो अलग चीज है, विकास कार्य तो हुए ही है।
कौन निगम के मेयर?
मेयर के अभिजीत कुमार।
नहीं। और विपक्ष परमानेंट इस बात के लिए हर पंद्रह दिन में पार्षदों के रिमाइंडर दिए जा रहे हैं, धरना प्रदर्शन हो रहा है, तालाबंदी हुई है, झगड़े हुए हैं, लेकिन वो बुलाते ही नहीं, उनको जनता से कोई लेना देना नहीं है। वो सिर्फ जो बड़ी कंपनियां लाए हैं उन कंपनियों को सपोर्ट करते हैं, जिससे कि जनता के पैसे को ठिकाना लगाया जा सके।
अच्छा ठीक है, एक, एक मोदी जी, पीएम मोदी अपने भाषण में हमेशा लाल डायरी का जिक्र करते हैं। लाल डायरी को एक इशू है क्या आप लोगों के नजर में? लाल डायरी इशू है,
लाल डायरी इशू है, बिल्कुल है सर।
जानते हैं लाल डायरी के बारे में?
<laughs> ज्यादा
लाल डायरी तो ऐसा है साहब के लाल डायरी में कुछ तो है जो बेचारे उसके एमएलए की पिटाई कर दी, वो कर दिया और उसको और उसकी डायरी को छुड़ा ले, खींच ले गए।
लाल डायरी में
तो अल्टीमेटली प्रॉब्लम तो है ही, कुछ ना कुछ तो था ही उसमें। अब वो चीज़ ओपन ही नहीं आने दी लोगों।
आदि क्यों फाड़ के ले गए?
एक सबसे बड़ा मुद्दा, एक, एक सबसे बड़ा मुद्दा यह है कि कोई भी पार्टी हो, चाहे बीजेपी हो चाहे कांग्रेस हो, जो पार्टी का कर्मठ कार्यकर्ता है, सू से उसने अपने लिए परिवार तक नौछावर कर दिया, उसके लिए वोट एमएलए की सीट का चुनाव नहीं देती है, पद नहीं देती।
आपका इशारा अनीता गुर्जर की तरफ है।
नहीं, कई हैं, ये भी जैसे हमारे ये ये बैठे हैं हमारे, ये पैंतालीस साल से बैठे हुए हैं और इन्होंने जड़ से अपनी पूरी जिंदगी बच्चापन से लेकर आज तक इन्होंने, और हर बार नया पैराशूट उतार देते हैं, वो हमको झेलना पड़ता है।
नहीं तो, नहीं तो आप एक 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 और एक और चर्चा, आप कुछ बोल नहीं रहे हैं, आप बताइए, आपने बहुत साल देखे होंगे, बहुत चुनाव देखे होंगे,
बहुत देखा है और सारी बातें देखी हैं। अब तो ये है कि भाई इनका जो काम है वो तो पहला काम है पैसे खर्च करें तो पैसे कमाने का। कोई भी एमएलए आ जाओ, कोई पार्टी।
इतने सालों से आपने बीजेपी कांग्रेस सबको देखा है, सब में कोई फर्क नहीं है।
गुंडागिर्दी में गुंडागिर्दी ज़्यादा बढ़ रही है और ऐसी बढ़ रही है, यहाँ से घर पहुँचोगे नहीं पहुँचोगे आप, कोई गारंटी नहीं इस बात की। क्या सरकार है ये, कोई सरकार नहीं है।
कांग्रेस और बीजेपी दोनों में कुछ फर्क नजर आता है?
बीजेपी में शांति रहती है, बीजेपी तो बढ़िया पार्टी।
करप्शन ऑप्शन तो दोनों में होता है,
हाँ वैसे तो कोई पता ही नहीं है।
वो ईमा, ईमानदारी से लूटने वाली बात है।
मैं ये कह रहा था, नेशनल पार्क है भरतपुर के अंदर, एक ही इंडस्ट्री है जो भरतपुर को चला रही है, बाकी तो सारी बंद पड़ी है। इस पार्क को बिल्कुल ख़त्म कर दिया है। अब दो आदमी घूमने आएंगे तो उनको कम से कम दो हज़ार रुपये का खर्चा करना पड़ेगा। टिकट कंपल बढ़ा दिया है, आपको एक पूरा रिक्शा लेना है, साइकिल नहीं अलाउ है, गार्ड कंपलसरी कर दिया दो के लिए, फिर टिकट है उसके ऊपर इतना बाहर कर दिया है, मेरे को लगता नहीं है पार्क को बिल्कुल जड़ से खत्म कर दिया लोगों ने।
चलिए, Election Express निकल चुका है और हम अगले पड़ाव पर भी पहुंचेंगे भारत एक्सप्रेस पर। फिलहाल ये आ, आ, ये, मुझे इजाजत दीजिए, लेकिन भारत एक्सप्रेस डिजिटल पर लगातार ये चर्चा जारी है। भारत एक्सप्रेस डिजिटल पर आप बने रहिए हमारे साथ, क्योंकि बहुत गरम गरम आ, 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 ये मुद्दे, बहुत हॉट इश्यूज हैं यहाँ पर, और इश्यूज में सबसे ज्यादा करप्शन, तो करप्शन को लेकर ये चर्चा जारी है, लेकिन भारत एक्सप्रेस पर खबरें लगातार जारी है, डिजिटल पर ये चर्चा जारी रहेगी।